कही ना कही महिंद्रा एक्षुवी सेवन डबलों को टोयोटा इनोवा के साथ कंपेर किया जा रहा है तो इस एक्षिडरंट से हम इन दोनों गाड़ियों की बिल्द क्वालिटी को तो कंपेर कर ही सकते है दोस्तों यहाँ पर मिली जानकारी के मुताबिक 60-70 की स्पीड में एक इनोवा एक्षुवी सेवन डबलों को फ्रंट से हीट करती है और इस इंपेक्ट से दोनों गाड़ियों के फ्रंट में डेमेज आता है लेकिन यहाँ पर वीडियो में भी आप देख सकते हैं कि महिंद्रा एक्षुवी सेवन डबलों की कंपेर में इनोवा को थोड़ा जादा ही डेमेज हुआ है दोस्तों यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि इनोवा के फ्रंट में बंपर, ग्रिल, हेडलाइट और बोनेट तक इंपेक्ट हुआ है इसी के साथ इंजिन वाले पोर्शन में रेडियेटर भी तुट गया और इंजिन वाल भी लिक होने लगा था और अगर बात करें महिंद्रा एक्सिवी सेवन डबलो में हुए डेमेज की तो गाड़ी के रैड सेट में जहाँ पर इंपेक्ट हुआ था सिर्फ उधर ही डेमेज हुआ है मतलब कि इनोवा की तरह कोलिजन आगे तक नहीं गया तो अब इस एक्सिडेंट को देखकर ये तो साप मालूम होता है कि महिंद्रा की ये कार बिल्ड कॉलिटी के मामले में अच्छे चोको पचार देती है